नमस्कार, मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में। भारत के इतिहास से बार बार पूछे जाने वाले प्रश्नों पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे, जिसके अंतर्गत मैं डेली 10 क्वेश्चन लेता हूं और प्रत्येक क्वेश्चन को डिटेल में एक्सप्लेन करता हूं। तो आप लोग वीडियो को आखिर तक देखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए। तो चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, किसी सभ्यता में क्या विशेषता होनी चाहिए कि उसे नगर सभ्यता कहा जा सकता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन हालांकि पूछा नहीं जाता है उतना, फिर भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि कोई सभ्यता है, जैसे कि सिंधु घाटी की सभ्यता ले लीजिए, वैदिक सभ्यता ले लीजिए, मिस्र की सभ्यता ले लीजिए, तो एक सभ्यता में क्या विशेषताएं होनी चाहिए कि उस सभ्यता को हम नगर सभ्यता कहें या फिर ग्रामीण सभ्यता कहें। जैसे कि सिंधु घाटी की जो सभ्यता है, जो आज से लगभग 100 वर्ष पहले खोजा गया था, 2021 चल रहा है ना, 1921 में खोजा गया था सिंधु घाटी सभ्यता को। तो सिंधु घाटी सभ्यता में ऐसी क्या मुख्य विशेषताएं थी कि उसको एक नगर सभ्यता माना गया। वहीं उसके बाद जो सभ्यता हमारे भारत में पनपी, जिसको हम लोग वैदिक सभ्यता के रूप में जानते हैं, उसको हम ग्रामीण सभ्यता कहते हैं। तो क्या ऐसी विशेषताएं रही सिंधु घाटी सभ्यता में कि उसको नगर सभ्यता कहा गया। तो देखिए यहाँ पर चार पॉइंट दिए हुए हैं और ये जो चारों पॉइंट है ना, ये एक नगर में मतलब कि किसी सभ्यता में विशेषता होगी, इस टाइप की चीजें होंगी तो उसको हम नगर सभ्यता बोल सकते हैं। पहला बोल रहा है खपत से अधिक उत्पादन। खपत से अधिक उत्पादन मतलब कि जो भी हम उत्पादन कर रहे हैं, चाहे वो अनाज हो या फिर दूसरी चीजें हो, कपास हो, कुछ भी हो, तो वो जो है खपत से अधिक उत्पादन हो। खपत से अधिक उत्पादन होगा तो उसको बेचा जा सकता है, दूसरे क्षेत्रों में उसको निर्यात किया जा सकता है। तो पहली शर्त ये होनी है। दूसरी है व्यापार प्रणाली, मतलब कि जो सभ्यता है उसमें उसका जो जीविकोपार्जन का जो प्रमुख स्रोत हो, प्रमुख साधन हो, वो व्यापार हो, न कि कृषि। तीसरा है माल लाने ले जाने के आसान तरीके, मतलब कि आ, एक तरह से जो आवागमन के जो साधन है वो अच्छे होने चाहिए। तो सिंधु घाटी सभ्यता में हालांकि जो नगर थे वहाँ तो काफ़ी अच्छे अच्छे सड़क देखने को मिलते हैं, लेकिन नगरों के बाहर भी आ, एक दूसरे नगरों को जोड़ने के लिए सड़क रहा होगा। तो आवागमन या फिर कहें माल लाने ले जाने की उत्तम व्यवस्था थी। बैलगाड़ियों के नमूने मिले हैं, तांबे की बैलगाड़ी भी मिली है ना, बैलगाड़ी, इक्का गाड़ी, इस टाइप की चीजें मिली है। तो इससे पता चलता है कि माल लाने ले जाने के उत्तम व्यवस्था थी। इसके बाद बोल रहा है नाप तौल के नियम। जी हाँ, नाप तौल के नियम काफी सारे बाट वगैरह मिले हैं सिंधु घाटी सभ्यता से, तो उससे पता चलता है कि वहां के लोग जो है नाप तौल से परिचित थे। इन चारों के अलावा और भी कुछ विशेषताएं होती है, जैसे कि आ, क्या कहते हैं, वस्तु को, वस्तु के क्रय विक्रय के लिए सोने चांदी या फिर सिक्का या फिर वस्तु विनिमय का माध्यम होना चाहिए। तो सिंधु घाटी सभ्यता से तो सोने चांदी के अवशेष मिले हैं, लेकिन किसी प्रकार का कोई मुद्रा अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है। हो सकता है वो लोग जो है वस्तु विनिमय के द्वारा व्यापार करते रहे होंगे, तो वस्तु विनिमय भी व्यापार का एक माध्यम होता है। तो सोना चांदी सिक्का या फिर वस्तु विनिमय का माध्यम होना, ये भी एक अनिवार्य शर्त माना जाता है। इसके अलावा एक आ, क्या कहते हैं, एक अलग तरीके से बनी हुई इमारतें, मतलब कि आ, क्या कहना चाहिए, एक सुनियोजित तरीके से बनी इमारतें, सुनियोजित तरीके से बने नगर, ये भी जो है नगरीय सभ्यता की विशेषताएं हैं। अगर हम ग्रामीण सभ्यता की बात करें तो ग्रामीण सभ्यता में क्या होता है, पहले अगर हम पॉइंट को देखें तो खपत से अधिक उत्पादन। तो ग्रामीण सभ्यता में जो कृषक है, कृषक वर्ग है जो खेती करेगा, वो अपने खाने पीने के ही जितना उत्पादन करेगा, अधिक उत्पादन वो नहीं करेगा। व्यापार प्रणाली, व्यापार जैसी प्रणाली उतनी अधिक विकसित नहीं होती है, बहुत कम ही देखने को मिलता है। आ, माल लाने ले जाने के आसान तरीके, तो भाई उनका कोई उतना अच्छा उत्तम व्यवस्था होता नहीं है, नाप तौल के भी कोई नियम नहीं होते हैं। इसके अलावा उनके जो भवन है वो लोग अपना झोपड़ी वगैरह बना करके रहते हैं, अगर ग्रामीण सभ्यता की हम बात करें तो। तो नगरीय सभ्यता, एक एक सभ्यता को नगर सभ्यता इन सब विशेषताओं के होने के आधार पर कहा जा सकता है, और ये तमाम विशेषताएं सिंधु घाटी सभ्यता में देखने को मिलती है। तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखेंगे, कभी अगर पूछ लिया जाता है तो एक दो तीन चार यहां पर आपका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न पर विचार कीजिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ये चीज ना बहुत सारी पुस्तकों में मिलती भी नहीं है, लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता है। बोल रहा है, तीन पॉइंट दिया हुआ है, भारत में सर्वप्रथम सिक्कों पर तिथि का अंकन कर्दमक शक शासकों द्वारा किया गया। तो देखो जो शक हैं इन्होंने आ, क्या कहते हैं, भारत पर आक्रमण किया था ना, बाहरी थे, बाहर से आए हुए थे, तो भारत पर आक्रमण किया और भारत के बहुत बड़े हिस्से पर ये लोग अधिकार करके बैठ गए थे। तो जो शक शासक थे, बोल रहा है कि भारत में सर्वप्रथम सिक्कों पर तिथि का अंकन, सिक्कों पर तिथि का अंकन कार्दमक शक शासकों द्वारा किया गया था। देखो जो भारत में जो शक थे ना, वो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग वंश के आधार पर शासन करते थे। जैसे कि ये कर्दमक बोल रहा है, कर्दमक शक शासक, ये लोग उज्जैन में शासन करते थे कर्दमक वाले। एक छहरात भी है, छहरात वंश का शक शासक था नहपान, जिसको कि गौतमी पुत्र सातकर्णी ने परास्त किया था, मैंने पीछे किसी वीडियो में बताया था। तो वो छहरात वंश का शक शासक था। तो यहाँ पर कार्दमक वंश के शक शासक, इन्होंने सिक्कों पर पहली बार तिथि का अंकन किया। अगर हम बात करें हमारे भारत में सिक्कों की शुरुआत कब होती है, तो ये लगभग पांचवी छठी शताब्दी में देखने को मिलता है, जो पंच मार्क्ड सिक्के जिनको बोला जाता है ना, उसमें जो है वो चित्र वगैरह नहीं होते थे। और बाद में फिर जब हिंद यवन शासक आए तो उन्होंने सिक्कों में राजा वगैरह का नाम और राजा के चित्र वगैरह उत्कीर्ण करना शुरू किया। लेकिन तिथि की बात अगर करें, मतलब कि टाइम सन, अगर तिथि की बात करें तो जो कर्दमक वंश के जो शक शासक थे उन्होंने भारत में पहली बार सिक्कों पर तिथि का अंकन किया था, ध्यान रखेंगे। और ये लोग शक संवत का प्रयोग करते थे, जिसको हम लोग आज शक संवत बोलते हैं ना, जिसको कि उज्जैन के राजा विक्रमादित्य ने सत्तावन ईसा पूर्व में शुरू किया था। तो उसको इन शक शासकों द्वारा लंबे समय तक प्रयोग किया गया था, इसी कारण उसको शक संवत कहा जाता है। पहला पॉइंट बिल्कुल सही है, भारत में सर्वप्रथम सिक्कों पर तिथि का अंकन कर्दमक शक शासकों द्वारा किया गया था। ये जो कर्दमक शक शासक है ये लोग उज्जैन में शासन करते थे। कर्दमक शक व कर्दमक शक सॉरी कर्दमक शक वंश का जो संस्थापक था वो चष्टण था। ये जो नीचे दिया है ना चष्टण, तो यही जो है उज्जैन में कार्दमक शक वंश का संस्थापक था। दूसरा पॉइंट देख लेते हैं, इस वंश का संस्थापक चष्टण था, बिल्कुल ये सही है कि उसने जिसने अपने अभिलेखों व सिक्कों पर शक संवत का प्रयोग किया। जी हाँ, बिल्कुल सही है। देखो उज्जैन के राजा थे विक्रमादित्य, जिसने इस संवत की शुरुआत की थी। तो जो चष्टण जिसने कर्दमक शक वंश की स्थापना की उज्जैन में, तो उसने अपने अभिलेखों में जो उसने अभिलेख जारी किए, जो उसने सिक्के जारी किए, उसने उसमें शक संवत का प्रयोग किया था, ध्यान रखेंगे शक संवत। तो ये भी बिल्कुल सही है। अगला दिया है चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने जिस शक शासक को परास्त किया वह इसी वंश का था। तो देखो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य गुप्त वंश का महानतम शासक था, इसी के दरबार में प्रसिद्ध नवरत्न रहा करते थे। तो इसने अपने ये जो विक्रमादित्य था, मतलब चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य था, इसने शकों को परास्त किया था। पूरा जो सौराष्ट्र है उन सब क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया था ना, उज्जैन वगैरह सबको जीत लिया था विक्रमादित्य चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने, और अपनी राजधानी उज्जैनी स्थानांतरित कर दिया था। तो जो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, उसने जिस शक शासक को परास्त किया वह इसी कार्दमक शक वंश का था। क्या नाम था उस शासक का? तो रुद्रसिंह तृतीय। क्या नाम था? रुद्रसिंह तृतीय। ध्यान रखेंगे, रुद्रसिंह तृतीय वो शक शासक था जिसको कि चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने परास्त किया। एक और शक शासक का नाम आता है रुद्रदामन। रुद्र दामन, जिसका कि जूनागढ़ अभिलेख प्राप्त हुआ है ना सौराष्ट्र क्षेत्र से। देखो ये जो कार्दमक शक शासक थे ना, जिसकी स्थापना चष्टण ने की थी, तो इसी चष्टण का पौत्र था रुद्रदामन, जिसने उज्जैन से अपने साम्राज्य का विस्तार करते हुए पूरे सौराष्ट्र, गुजरात उस तरफ के क्षेत्रों पर भी अधिकार कर लिया था। और रुद्रदामन ने ही जूनागढ़ अभिलेख की स्थापना करवाई थी, जहां से हमको चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक के बारे में जानकारी मिलती है। और जूनागढ़ का जो अभिलेख था वो पहला संस्कृत अभिलेख है। इसके अलावा उसी में सुदर्शन झील के बारे में भी जानकारी मिलती है। तो वो भी जो है इसी कार्दमक शक वंश का था और ये चष्टण का पौत्र था। तो इस चीज को आप लोग ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये जो चष्टण था ना, इसने अपने सिक्कों पर यूनानी, खरोष्ठी और ब्राह्मी लिपि में लेख भी लिखवाए थे, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ इसने अपने अभिलेखों और सिक्कों पर शक संवत का प्रयोग किया था। तो ये तीनों पॉइंट यहाँ पर सही हैं, जितनी भी बातें मैंने बताई आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। भारत में पहला शासक जिसने अपने सिक्कों या फिर मुद्राओं में तिथि का अंकन शुरू किया वो कौन थे? कर्दमक वंश के शक शासक थे, या, या फिर ये चष्टण, चष्टण सीधा आप नाम बोल सकते हो। इसी चष्टण ने जो है पहली बार तिथि अंकन करना शुरू किया, वो भी किस संवत का प्रयोग किया, तो शक संवत का। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, तो एक दो तीन यहाँ पर आपका राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के संबंध में क्या सत्य है। तो देखो, मैं ये जो दस क्वेश्चन ले रहा हूं ना, ये किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक से नहीं ले रहा हूं, पूरा भारत का इतिहास जहां से मतलब प्राचीन काल के भी क्वेश्चन होंगे, मध्यकाल के भी क्वेश्चन होंगे, आधुनिक भारत के भी क्वेश्चन होंगे, सभी जगह से मैं क्वेश्चन उठा रहा हूं। तो देखते हैं वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो कि आधुनिक भारत से रिलेटेड क्वेश्चन है। पहला बोल रहा है यह एक्ट लिटन के समय आया था। जी हाँ, गवर्नर जनरल था लॉर्ड लिटन, तो इसी के समय पर यह एक्ट आया था, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट। देखो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट क्या था, तो ये ना जो देसी समाचार पत्र थे, देसी समाचार पत्र से तात्पर्य जो देसी अर्थात भारतीय भाषाओं में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगाने के उद्देश्य से ये vernacular press act Lord Lytton द्वारा लाया गया था। ये लगभग अठारह सौ अठहत्तर के आसपास में इस एक्ट को पारित किया गया था। तो ध्यान रखेंगे देसी समाचार पत्रों के विरुद्ध इसको लाया गया था लॉर्ड लिटन के समय में। और इसको किसके समय में समाप्त किया गया ये भी पूछा जाता है। तो जो अगला जो वायसराय बन करके आया लॉर्ड रिपन, तो उसके समय में इस एक्ट को वापस ले लिया गया, क्योंकि इससे ना जो भारतीय समाचार पत्र थे उन पर बहुत ज़्यादा अंकुश लग रहा था, तो काफ़ी मतलब विरोध हुआ, तो इसको फिर वापस ले लिया गया, क्योंकि समाचार पत्रों की जो स्वतंत्रता थी वो इस एक्ट से कहीं ना कहीं बाधित हो रही थी। तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है। दूसरा है यह एक्ट मतलब कि vernacular press act Ishwar Chandra Vidyasagar के समाचार पत्र सोम प्रकाश के विरोध में लाया गया था, ये वाला भी बिल्कुल सही है। तो इसमें आपको ये याद रखना है कि जो ईश्वर चंद्र विद्यासागर उनके द्वारा समाचार पत्र निकाला जाता था सोम प्रकाश, तो इसी सोम प्रकाश के विरुद्ध, ये मतलब भारतीय भाषा में प्रकाशित होता था, तो इसी के विरुद्ध मतलब टारगेट यही था। और साथ ही साथ दूसरे समाचार पत्र भी टारगेट थे, लेकिन जो मेन जो टारगेट था ईश्वर चंद्र विद्यासागर का सोम प्रकाश था। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो कि भारत में विधवा के पुनर्विवाह के लिए जाने जाते हैं। तो ये मतलब स्त्री शिक्षा, इन सब चीज़ों में इनका काफ़ी योगदान रहा है ईश्वर चंद्र विद्यासागर का। तो इन्हीं के समाचार पत्र के विरुद्ध यह अधिनियम लाया गया था। तीसरा पॉइंट बोल रहा है अमृत बाजार पत्रिका। देखो अमृत बाजार पत्रिका, इसके जो संपादक थे ना शिशिर कुमार घोष, क्या नाम था इसके संपादक का? शिशिर कुमार घोष, अमृत बाजार पत्रिका के संपादक। तो शिशिर कुमार घोष ने क्या किया कि इन, ये जो अमृत बाजार पत्रिका है ना, ये बांग्ला भाषा में प्रकाशित होता था। चूंकि बांग्ला भारतीय भाषा है तो यह जो एक्ट है इस अमृत बाजार पत्रिका पर भी लागू होता था। तो जो शिशिर कुमार घोष थे वो इस अधिनियम से, इस एक्ट से बचने के लिए रातों रात अपनी पत्रिका का भाषा परिवर्तित कर देते हैं, बदल देते हैं। बांग्ला से सीधे वो अंग्रेजी में प्रकाशित होना शुरू हो जाता है। मतलब कि आज ये एक्ट पारित हुआ तो अगले दिन ये जो समाचार पत्र है अमृत बाजार पत्रिका, ये अंग्रेजी में जारी होना शुरू हो गया। तो इसने जो है अपनी भाषा बदल दी थी। तो ये पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। शिशिर कुमार घोष इसके संपादक थे। एक समाचार पत्र का नाम याद रखेंगे पायनियर, ये एक अंग्रेजी समाचार पत्र था पायनियर, पायनियर। तो जो पायनियर नामक समाचार पत्र है उसने इस एक्ट का समर्थन किया था, तो ध्यान रखना इसको। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, पूछा जाता है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चन। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो तीनों कथन यहाँ पर सही है, एक दो तीन आपके सत्य हैं। अगला है गौतम बुद्ध का हृदय किन दृश्यों से द्रवित हो उठा। तो देखिए गौतम बुद्ध जी जिनके जिनका जो बचपन का नाम या फिर कहें मूल नाम सिद्धार्थ था, तो सिद्धार्थ था और इनका इनके जो पिता थे शुद्धोधन थे, शाक्यगण के प्रधान थे शुद्धोधन। माता इनकी थी महामाया, जिनका कि कुछ ही दिनों बाद डेथ हो जाता है। जैसे ही महात्मा बुद्ध के जन्म होता है उसके कुछ ही समय बाद इनकी माता का निधन हो जाता है। इनका जन्म कब हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। कहाँ पर? तो जो क्या कहते हैं नेपाल की तराई में जो कपिल वस्तु है वहां पर लुम्बिनी नामक ग्राम में इनका जन्म होता है। और इनका जो पालन पोषण है इनकी मौसी महाप्रजापति गौतमी ने किया था। देखिए ऐसा कहा जाता है कि जो गौतम बुद्ध है जब इनका जन्म हुआ, चूंकि इनके जो पिता थे वो शाक्यगण के प्रधान थे, मुखिया थे, मतलब कि राजा थे। तो राजा के घर बच्चा हुआ है तो वो जो है उस समय के जो भी पंडित पुरोहित वगैरह उनको अपने घर में आमंत्रित करते हैं अपने बच्चे का भविष्य दिखाने के लिए कि ये क्या होगा, इसका नाम वगैरह रखने के हिसाब से। तो जितने भी आते हैं ब्राह्मण लोग, विद्वान लोग, तो वो बताते हैं कि ये जो बच्चा है ये सन्यासी बनेगा। तो इससे पिता शुद्धोधन ये बड़े मतलब डर जाते हैं, घबरा जाते हैं कि भाई मेरा जो बेटा है वो सन्यासी बनेगा, घर बार छोड़ करके वो जो है वन वन भटकेगा, भिक्षा मांगेगा। तो इससे जो शुद्धोधन है वो बड़े परेशान हो जाते हैं और वो फिर क्या करते हैं, अपने जो भी उनके अधिकारी होते हैं, मंत्रीगण होते हैं, उनको आदेश देते हैं कि मेरे बेटे को जो है किसी, मेरे बेटे के सुख सुविधा में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, इसके सामने दुनिया के जो दुख दर्द हैं वो नहीं आने चाहिए, कोई भी गरीब आदमी, कोई भी बीमार आदमी, कोई भी बूढ़ा आदमी इसके सामने नहीं आना चाहिए, इसके आमोद प्रमोद में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, ये जो है वो आदेश जारी करता है। और जो गौतम बुद्ध हैं उनको ना तमाम सुख सुविधाएं दी जाती है और गौतम बुद्ध को बाहर जाने नहीं दिया जाता है और अंदर ही मतलब कि जो राजमहल होता है वहीं पर इनके लिए हर तरह की व्यवस्था कर दी जाती है, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं। मतलब कि हम कह सकते हैं कि गौतम बुद्ध ने अपने जब ये मतलब छोटे थे या फिर कहीं युवा अवस्था तक इन्होंने दुख देखा ही नहीं था, दुख क्या होता है वो इन्होंने जाना ही नहीं था। तो मतलब कि काफ़ी लग्जरियस लाइफ इन्होंने जिया शुरुआत में। तो अब क्या होता है, इनका विवाह भी हो जाता है सोलह वर्ष की आयु में यशोधरा से। तो एक दिन क्या कहते, एक दिन जो गौतम बुद्ध है अपने सारथी जिसका नाम था चन्ना, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, चन्ना इनके सारथी का नाम था और ये ना इनका मित्र भी था चन्ना, और इनका जो प्रिय घोड़ा था सिद्धार्थ का वो था कंथक। तो जो गौतम बुद्ध है सिद्धार्थ, ये चन्ना से बोलते हैं कि भाई मुझको जो है नगर का भ्रमण करना है। तो ये नगर का भ्रमण करते थे। तो क्या होता था, जब भी ये नगर में निकलते थे तो जो भी गरीब आदमी है, जो मतलब बूढ़ा है, बीमार है, मतलब कि ऐसा चीज़ जिसको देख करके थोड़ा सा मन में जो है दुख शोक व्यक्त हो, वैसी चीज़ों को दूर कर दिया जाता था। तो जैसे राजा शुद्धोधन को पता चलता है कि उसका जो बेटा है वो बाहर घूमने जाना चाहता है, नगर भ्रमण करने जाना चाहता है, तो वो आदेश जारी करवाता है कि कोई भी जो है इस टाइप के लोग न दिखे। अब जो गौतम बुद्ध है वो चन्ना के साथ निकल जाते हैं। अब लेकिन होता अलग उल्टा है, हालांकि राजा शुद्धोधन ने प्रयास किया था इन सब चीज़ों से दूर रखने के लिए। तो जैसे ही गौतम बुद्ध भ्रमण करते हैं नगर का, तो उनको सबसे पहले एक वृद्ध दिखता है जो कि लाठी पकड़े हुए होता है, थोड़ा सा झुक करके चल रहा होता है और उसकी जो चमड़ी है मतलब थोड़ा सा पतला दुबला होता है, बाल सफ़ेद होते हैं, चेहरे में झुर्रियाँ पड़ी हुई होती है, जो मांस है वो भी थोड़ा सा लटक रहा होता है, होता है ना पतले दुबले जो बूढ़े व्यक्ति होते हैं उनका। तो जो आ, क्या कहते हैं, जो सिद्धार्थ है वो चन्ना से पूछता है कि भाई ये मतलब ये किस टाइप का इंसान है, ये झुक करके क्यों चल रहा है, लाठी के सहारे क्यों चल रहा है, इसका बाल ऐसा क्यों है, इसके चेहरे में ये क्या है, इस टाइप से ये तमाम चीज़ें पूछने लगता है। तब चन्ना बताता है कि ये बूढ़ा है, ये जो है वृद्ध व्यक्ति है और जीवन में हम लोग सब बूढ़े होंगे, मैं भी बूढ़ा होऊंगा और ये जो है पहले किसी समय में हमारे जैसा ही रहा होगा। तो महात्मा बुद्ध अर्थात सिद्धार्थ उस समय महात्मा बुद्ध नहीं बने थे, तो सिद्धार्थ जो है सोच में पड़ जाते हैं क्या ये भी जीवन है, मतलब कि मैं भी बूढ़ा होऊंगा, मेरा भी जो है कमर ऐसे झुक जाएगा, मुझको भी लाठी के सहारे चलना पड़ेगा, बाल सफ़ेद होंगे, ये तमाम चीज़ें जो है उनके दिमाग में चलना लग चलने लगता है। फिर वो थोड़े से आगे बढ़ते हैं तो एक बीमार व्यक्ति को देखते हैं, फिर से वैसे सवाल करते हैं। चन्ना बताता है कि ये बीमार है और व्यक्ति जो है कभी-कभी बीमार भी पड़ जाता है। उस वक्त चिता देखते हैं, चिता मतलब कि किसी व्यक्ति की चिता जल रही होती है, तब चन्ना बताता है कि मृत्यु, मृत्यु भी एक चीज होता है, मतलब कि जो गौतम बुद्ध थे ना, वो किसी बूढ़े को नहीं देखा था इस समय तक, इससे पहले उन्होंने किसी बूढ़े व्यक्ति को नहीं देखा था, किसी बीमार व्यक्ति को नहीं देखा था, मृत्यु क्या है ये भी उन्होंने नहीं देखा था। तो वो चिता देखते हैं कि भाई ये क्या है, तो वो बताता है चन्ना कि व्यक्ति जो है बूढ़ा होता है और उसके बाद वो मर जाता है, सबके साथ यही होता है, हमारे साथ भी एक दिन ऐसे ही होगा। तो जो सिद्धार्थ है उसका पूरा दिमाग जो है हिल जाता है। उसके बाद फिर सन्यासी, सन्यासी को देखता है जो कि अलग तरह के कपड़े पहने हुए होता है, जो नॉर्मली जो लोग पहनते हैं उस समय जैसे पहनते रहे होंगे, जो भी धोती वगैरह नॉर्मल जो लोग, उनसे थोड़ा सा वो अलग कपड़े पहने हुए होता है, बाल वगैरह भी बड़े हुए, दाढ़ी वगैरह भी बड़ा हुआ, इस टाइप से होता होगा ना, थोड़ा सा सन्यासी थोड़े अलग टाइप के होते हैं। तो पूछता है कि भाई ये कौन है, ये तो मतलब हमसे थोड़ा अलग दिख रहा है, इसका पहनावा अलग है, बाकी सब चीज़ भी अलग है। तो चन्ना बताता है कि ये जो है सन्यासी है, सन्यासी लोग जो है अपना घर बार छोड़ लेते हैं, ईश्वर की साधना में लगे रहते हैं और दूसरे लोगों को सुख देना और दूसरों को ज्ञान देना, ये सब काम करते हैं। तो जो गौतम बुद्ध है उनका फिर हृदय जो है द्रवित हो उठता है, संसार के मोह माया से उनका मतलब कि संसार में जो मोह माया है ना उससे उनका मोह भंग हो जाता है। और फिर इसके बाद 29 वर्ष की आयु में वो अपनी पत्नी यशोधरा और अपने पुत्र राहुल इनको सोता हुआ छोड़ करके वो फिर गृह त्याग कर लेते हैं 29 वर्ष की आयु में। देखिए जब इनके बेटे का जन्म हुआ ना, सिद्धार्थ का, राहुल, तब इन्होंने बोला कि एक और बंधन, मतलब कि अपने पुत्र को वो देखते हैं तो मतलब बड़ा प्यारा लगता होगा बच्चा, बच्चा किसको प्यारा नहीं लगता है, और उस पर भी खुद का बच्चा, खुद का बच्चा भले वो कैसा भी हो, खुद का बच्चा प्यारा लगता ही है, और दूसरों के बच्चे भी लगते हैं प्यारे, लेकिन खुद का बच्चा अलग ही बात होता है। तो जो सिद्धार्थ है अपने बच्चे को देखता है तो उसके मन में आता है कि एक और बंधन, मतलब कि पहले तो उसकी वाइफ थी, उसके पिता थे, उसके मौसी थे, अब जो है ये जो बच्चा हुआ है एक और बंधन, मोह माया एक और। तो कहीं ना कहीं वो अपने दिल पर पत्थर रखते हैं और डिसाइड करते हैं कि नहीं अब मेरे को जो है घर बार छोड़ के मेरे को भी सन्यासी बनना है। तो 29 वर्ष की आयु में अपनी पत्नी अपने बच्चे को आखिरी बार मतलब देखते होंगे, विदा लेते होंगे और फिर अपने राजमहल से निकल जाते हैं। और साथ में उनके चन्ना भी होता है, उनका घोड़ा भी होता है कंथक, और वो लोग फिर अपने राज्य की सीमा तक जाते हैं। उसके बाद फिर वो चन्ना और अपने घोड़े को लौटा देता है, साथ ही साथ अपने राजश्री वस्त्र को भी सिद्धार्थ त्याग देते हैं। सोचिए एक आम व्यक्ति जब अपने परिवार से अलग होता है, बिछुड़ता है, बिछुड़ता है नहीं कहना चाहिए, मान लो किसी काम से भी अगर हम बाहर जाते हैं अपने परिवार को छोड़ करके दो दिन, हफ्ता भर के लिए या महीने भर के लिए, तो थोड़ा सा मतलब हमको दुख होता है। लेकिन जो महात्मा बुद्ध थे भाई, वो तो अपने पूरा जीवन भर के लिए अपने पत्नी को, अपने बच्चे को छोड़कर जा रहे हैं, तो उनका मन भी उस टाइम पे कैसा रहा होगा। तो ये आप लोग ध्यान में रखेंगे। ये चार चीज़ें देखी उन्होंने जिससे उनका हृदय जो है द्रवित हो उठा और पूरा मतलब उनकी दुनिया ही बदल गई। तो ये चारों सही हैं, एक दो तीन चार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो इसी टाइप के क्वेश्चन लिया है मैंने, तो ये देख लेते हैं, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो दिया हुआ है कि जो राजा राज प्रथम ने अपने शासक शासनकाल में चोल अभिलेखों का प्रारंभ ऐतिहासिक भूमिके भूमिका के साथ कराने की प्रथा की शुरुआत की। राजा राज प्रथम जो कि चोल वंश का शासक था, तो इसने अपने शासनकाल में चोल अभिलेखों का प्रारंभ ऐतिहासिक भूमिका के साथ कराने की प्रथा शुरू की। मतलब उस टाइम पे जो अभिलेख जारी करवाए जाते थे ना, उसकी जो शुरुआत है वो ऐतिहासिक भूमिका के साथ, मतलब इतिहास की जानकारी मिले उस टाइप की भूमिका बांधने के साथ शुरू करवाया था, वो इन्हीं के समय में हुआ था। तो ये वाला पॉइंट बिल्कुल सही है। राजा राज प्रथम, राजा राज प्रथम ने बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया, बिल्कुल ये भी आ, सही है। तंजौर में है ना राजा बृहदेश्वर मंदिर, आ, जिसको कि राज राजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। अगला दिया है श्रीलंका पर आक्रमण किया एवं उसे अपने राज्य में मिला लिया। देखो जो राजा राज प्रथम थे ना, श्रीलंका पर इन्होंने आक्रमण तो किया लेकिन श्रीलंका को अपने राज्य में नहीं मिला सके, तो ये वाला पॉइंट आपका गलत है, अधीन नहीं कर पाए। आक्रमण किया था लेकिन श्रीलंका को अपने राज्य में मिला नहीं सके थे, ध्यान रखेंगे इस चीज को। अच्छा, एक और चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, जो ये थे ना राजा राज प्रथम, जिन्होंने ये जो मंदिर बनवाया था बृहदेश्वर मंदिर, तो इस बृहदेश्वर मंदिर की दीवारों पर इन्होंने नाट्यशास्त्र, नाट्यशास्त्र किसकी रचना है? भरत मुनि। तो नाट्यशास्त्र में वर्णित मुद्राओं का बृहदेश्वर मंदिर में प्रदर्शित किया है। जो वहाँ की दीवारें हैं वहाँ पर नाट्यशास्त्र की मुद्राओं को उत्कीर्ण किया गया है, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद एक और चीज याद रखेंगे, ये जो बृहदेश्वर मंदिर है ना, यहाँ पर राजा राज प्रथम ने अपने धर्म सहिष्णु होने का परिचय देने के उद्देश्य से इसकी दीवारों पर, बृहदेश्वर मंदिर की दीवारों पर बौद्ध प्रतिमाओं का निर्माण करवाया है। एक तो भरत मुनि की जो नाट्यशास्त्र है उसमें जो मुद्राएं हैं उसको दीवारों में उत्कीर्ण करवाया गया है, साथ ही साथ बौद्ध प्रतिमाओं को भी उत्कीर्ण करवाया गया है। कहां पर? बृहदेश्वर मंदिर में, तंजौर में है। बहुत बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट चीज है, तो ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अच्छा, यहां पर एक और दो आपका सही होगा, एक और दो ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कश्मीर के शाहमीर वंश के विषय में कौन सा कथन असत्य है? तो कौन सा कथन असत्य है ये आप लोगों को पहचानना है।
सुल्तान सिकंदर तैमूर का समकालीन था। जी हाँ, बिल्कुल सही है। ये जो सुल्तान सिकंदर है ये कश्मीर का शासक था। कश्मीर में ना शाहमीर वंश के शासक शासन करते थे, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। पूछा जाता है शाहमीर वंश कहाँ शासन करता था, तो कश्मीर में। और इनकी जो राजधानी थी वो थी इंद्रकोट। क्या थी? इंद्रकोट। तो जो सुल्तान सिकंदर था वो तैमूर लंग का समकालीन था और जो तैमूर लंग था उसने कश्मीर पर आक्रमण भी किया था। तैमूर लंग इसने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो तेरह सौ अंठानबे ईस्वी में। इस समय तुगलक वंश का शासक नासिरुद्दीन महमूद शाह दिल्ली पर शासन कर रहा था। तो उसी के समय में तेरह सौ अंठानबे में तैमूर लंग ने दिल्ली पर भयंकर मारकाट किया और लूटपाट किया और चला गया। तैमूर लंग का ही वंशज हुआ कौन? बाबर, जिसने पंद्रह सौ छब्बीस में भारत में अटैक किया था। तो पहला सही है। दूसरा है जैनुल आबदीन ने महाभारत व राजतरंगिणी का फारसी भाषा में अनुवाद करवाया। जी हाँ, ये भी बिल्कुल सही है। जो महाभारत है, इसके अलावा आपका जो आ, क्या कहते हैं राजतरंगिणी, जो कि कश्मीर का इतिहास पता चलता है ना, राजतरंगिणी किसने लिखी है? कल्हण ने। और ये जो है भारत का प्रथम ऐतिहासिक ग्रंथ भी माना जाता है राजतरंगिणी, कश्मीर का पूरा इतिहास पता चलता है। तो जो जैनुल आबदीन था ये धार्मिक रूप से सहिष्णु शासक था, तो इसने जो है महाभारत और राजतरंगिणी का फारसी भाषा में अनुवाद करवाया, बिल्कुल सही है। अगला है तैमूर लंग ने कश्मीर को जीत लिया था। देखो मैंने बताया कि जो सुल्तान सिकंदर है तैमूर का समकालीन था और तैमूर ने कश्मीर पर भी आक्रमण किया था, लेकिन वहां उसको सफलता नहीं मिलती है। तो ये वाला आपका बिल्कुल गलत कथन है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, अगला है जैनुल आबदीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही है। जो जैनुल आबदीन था ना, ये धार्मिक रूप से बहुत ज़्यादा सहिष्णु था और इसने कश्मीर में जजिया कर को समाप्त कर दिया था। जजिया कर को लगाया किसने था? तो ये जो सिकंदर है इसने लगाया था जजिया कर को कश्मीर में। और जो सिकंदर था इसने काफ़ी सारे मंदिर मूर्ति वगैरह भी तोड़ा था, धार्मिक रूप से असहिष्णु था। वहीं जो जैनुल आबदीन था ये धार्मिक रूप से बहुत ज़्यादा सहिष्णु था। इसने महाभारत, राजतरंगिणी इनका फारसी में अनुवाद करवाया, इसने जो है जजिया कर को समाप्त करवाया और जो हिंदू जिनको ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन करवा करके मुस्लिम बनाया गया था उनको वापस से अपने धर्म में वापस जाने की अनुमति भी दी थी। और ये जो है ना जैनुल आबदीन, ये फारसी, कश्मीरी, संस्कृत, तिब्बती इन सब भाषाओं का जानकार था। ये ना कविताएं भी लिखा करता था फारसी भाषा में, कुतुब नाम से, कुतुब नाम से कविताएं लिखा करता था। कौन? जैनुल आबदीन। तो यहाँ पर आपका स आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देख लेते हैं, कर लेते हैं विचार भाई। तो पहला बोल रहा है इल्तुतमिश ने कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण का निर्माण करवाया। इल्तुतमिश जो कि दिल्ली सल्तनत का तीसरा शासक था ना, कुतुबुद्दीन ऐबक, फिर आराम शाह, फिर इल्तुतमिश। तो इल्तुतमिश ने कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण का निर्माण करवाया। प्रांगण मतलब आंगन। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद ये है क्या? तो कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद जो कि दिल्ली में स्थापित प्रथम मस्जिद माना जाता है, जिसकी स्थापना लगभग ग्यारह सौ बयानवे के आसपास में की गई थी। किसके द्वारा? तो कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा। तो जो इल्तुतमिश था उसने इस कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के बाहर प्रांगण का निर्माण करवाया। बिल्कुल सही है ये। इसके अलावा एक और याद रखेंगे, कुतुब उल, ये मतलब ये जो मस्जिद है ना, कुतुब उल कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, इसके चारों तरफ दरवाजों का निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने, और इस दरवाजे को नाम दिया गया अलाई दरवाजा। तो ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला दिया है सिकंदर लोदी ने कुतुब मीनार का जीर्णोद्धार करवाया। सिकंदर लोदी, तो देखो कुतुब मीनार इसका निर्माण किसने शुरू किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था, और ख़त्म किसने किया, समाप्त किसने किया? तो इल्तुतमिश ने। तो क्या था कि समय के साथ जो कुतुब मीनार था ना, जैसे कि आंधी वगैरह आया या कुछ भी हो गया तो थोड़ा सा मतलब टूट फूट गया था, तो जो सिकंदर लोदी था उसने इसका मरम्मत करवाया, जीर्णोद्धार करवाया। बिल्कुल सही है। इसके अलावा सिकंदर लोदी के अलावा तुगलक वंश के शासक फिरोज शाह तुगलक, उसने भी कुतुब मीनार में मरम्मत का कार्य करवाया था। दिल्ली में है ना कुतुब मीनार, आज उसकी स्थिति काफ़ी खराब है, उसमें ऊपर चढ़ना अलाउड नहीं है अभी, क्योंकि कभी गिर विर सकता है इस टाइप से। तो इन दोनों ने, फिरोज शाह तुगलक और सिकंदर लोदी ने कुतुब मीनार का जीर्णोद्धार करवाया था, ध्यान रखेंगे। और इल्तुतमिश मतलब कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में बनना शुरू हुआ, इल्तुतमिश के टाइम पर पूरा हुआ। अगला दिया है अकबर ने बदायूं के जामा मस्जिद का जीर्णोद्धार करवाया। जी हाँ, बिल्कुल सही है ये भी। बदायूं, बदायूं का जो जामा मस्जिद है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इल्तुतमिश। इल्तुतमिश जो कि पहले बदायूं का सूबेदार हुआ करता था, तो जब वह सुल्तान बना तो उसने यहाँ पर बदायूं में एक जामा मस्जिद बनवाया था। जामा मस्जिद क्या होता है? तो नगर का जो प्रमुख और सबसे पुराना जो मस्जिद होगा उसी को जामा मस्जिद बोला जाता है। तो देखो जामा मस्जिद ये भी समय के साथ मतलब कुछ टूट फूट गया रहा होगा, तो इसमें अकबर ने जीर्णोद्धार करवाया था। अकबर के अलावा मोहम्मद बिन तुगलक ने भी बदायूं के जामा मस्जिद में मरम्मत का कार्य करवाया था। इसको ना दिल्ली सल्तनत काल का सबसे बड़ा मस्जिद कहा जाता था, बदायूं के जामा मस्जिद को, तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा जो अतारकिन का दरवाज़ा, अतारकिन का दरवाज़ा जो कि जोधपुर के नागौर में है, जिसकी स्थापना इल्तुतमिश ने की थी, इसका मरम्मत करवाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान में रखिएगा, इस टाइप की चीज़ें जो है बहुत पूछी जाती है। तो आपका तीनों कथन यहाँ पर सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने किस विजय अभियान का स्वयं नेतृत्व किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी जिसने पहली बार दक्षिण भारत में अटैक किया और दक्षिण के लगभग पूरा दक्षिण इसने जीत लिया था, सुदूर दक्षिण को छोड़ करके। तो क्या बोल रहा है कि किन विजय अभियानों का नेतृत्व स्वयं अलाउद्दीन खिलजी ने किया था? तो देखो रणथंभौर यहाँ पर किया था, वारंगल जो दक्षिण में है यहाँ नहीं गया था, मलिक काफूर गया था, गुजरात में भी नहीं गया था, चित्तौड़, चित्तौड़ में खुद गया था। तो एक और चार यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर अलाउद्दीन खिलजी के विजय अभियानों की बात करें तो इसको दो भागों में बांटा गया है, एक उत्तर भारत के विजय अभियान और दूसरा दक्षिण भारत के विजय अभियान। उत्तर भारत के जो विजय अभियान थे उसमें सबसे शुरू में गुजरात का नाम आता है। गुजरात जहाँ पर बघेल वंश के राजा कर्ण शासन कर रहे थे, बघेल वंश के राजा थे कर्ण, ये शासन कर रहे थे और इनकी पत्नी थी कमला देवी, इनकी पत्नी थी कमला देवी और इनकी जो बेटी थी पुत्री देवल देवी, तो ये थी। तो यहाँ पर जो अलाउद्दीन खिलजी था वे स्वयं, वह स्वयं नहीं गया, उसने उलुग खां और नुसरत खां को भेजा। कहाँ पर? गुजरात में। और यहाँ पर क्या होता है कि जो बघेल राजा कर्ण है वो जो है अलाउद्दीन खिलजी की सेना का सामना नहीं कर पाता है और अपनी पुत्री देवल देवी को लेकर के वो दक्कन की ओर भाग जाता है और देवगिरी के राजा रामचंद्र देव के यहाँ शरण लेता है। और जो उसकी जो पत्नी है कमला देवी वो फिर अलाउद्दीन खिलजी के सैनिकों के हाथ लग जाती है और उसको फिर दिल्ली भिजवा दिया जाता है और अलाउद्दीन खिलजी जो है कमला देवी से विवाह कर लेता है। और गुजरात अभियान के समय ही अलाउद्दीन खिलजी के जो सेनापति थे नुसरत खां, वो जो है एक हिंदू हिजड़ा, जिसका नाम बाद में मलिक काफूर पड़ता है, शुरुआत में ये हिंदू था, तो हिंदू हिजड़ा को एक हज़ार दिनार में खरीद लेता है, क्योंकि वो काफ़ी मतलब वो होशियार था, तो उसको जो है नुसरत खां खरीद लेता है एक हज़ार दिनार से और उसको दिल्ली भेज देता है अलाउद्दीन खिलजी के पास। और अलाउद्दीन खिलजी जो है उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है। तो ये थी गुजरात की बात। इसके बाद जैसलमेर, देखो जैसलमेर में ना घोड़े चुराने का आरोप लगा करके अलाउद्दीन खिलजी की सेना ने उसमें चढ़ाई कर दी। इसके बाद जो अगला विजय अभियान था रणथंभौर, ये लगभग तेरह सौ एक के आसपास में गुजरात में ना बारह सौ अट्ठानबे, उसके बाद जैसलमेर बारह सौ निन्यानवे, उसके बाद रणथंभौर तेरह सौ एक। रणथंभौर के शासक थे हमीर देव और यहाँ पर आरोप लगाया जाता है कि जो हमीर देव है रणथंभौर के जो शासक, उसने मंगोलों को अपने यहाँ शरण दे रखा था। मंगोलों ने विद्रोह किया था अलाउद्दीन खिलजी के विरुद्ध। तो यहाँ पर क्या होता है, जो सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी उसने खुद अपनी सेना का नेतृत्व किया, किसके विरुद्ध? रणथंभौर के विरुद्ध। और इसमें ना नुसरत खां मारा जाता है, पहले नुसरत खां को भेजा जाता है जो कि मारा जाता है, उसके बाद फिर सुल्तान खुद जाता है। और यहाँ पर ना जो हमीर देव है वो लड़ते हुए मारा जाता है, वीर गति को प्राप्त हो जाता है। जैसलमेर के राजा भी मारे गए थे। इसके बाद बारी आती है चित्तौड़ की 1303 में। 1303 में जो आ, अपना अलाउद्दीन खिलजी है उसने खुद अपनी सेना का नेतृत्व किया और कहाँ पहुंच गया? चित्तौड़। चित्तौड़ में इस समय यहाँ के जो शासक थे वो थे रावल रतन सिंह। एक चीज आप लोग ध्यान रखेंगे, जो रतन सिंह है ना उनके नाम के आगे रावल लगेगा। क्या लगेगा? रावल, राणा लगा दिया जाता है, ये राणा नहीं थे, ध्यान रखना। जब ना इसके कुछ समय बाद राणा शासक चित्तौड़ में आते हैं, ये रावल थे, रावल रतन सिंह। और इनकी जो महारानी थी, महारानी पद्मिनी, कहा जाता है कि ये काफ़ी खूबसूरत थी, बेहद खूबसूरत थी। और इन्हीं को पाने के उद्देश्य से अलाउद्दीन खिलजी जो है अपनी सेना के साथ खुद चित्तौड़ आया था। और यहाँ पर भी जो रावल रतन सिंह है वो वीरगति को प्राप्त हो जाती है, रानी पद्मिनी वो जौहर कर लेती हैं। इसके बाद फिर मालवा, मालवा में तेरह सौ पाँच के आसपास में अटैक किया गया था। यहाँ पर भी अलाउद्दीन खिलजी नहीं गया था, उसने अपने सेनापतियों को भेजा था। महलक देव ये यहाँ का शासक था, ये भी मारा जाता है। तो ये उत्तर भारत के अभियान, तो उत्तर भारत का जो अभियान था ना उसमें राजा जो है लड़ाई करते हैं, मतलब कि अलाउद्दीन खिलजी की सेना का सामना करते हैं और मारे जाते हैं। केवल एक गुजरात का जो शासक था ना कर्ण, वो देवगिरी भाग गया था, हालांकि बाद में वो पकड़ लिया जाता है। इसके बाद दक्षिण के अभियान की अगर हम लोग बात करें तो वारंगल ये सब दक्षिण में है। तो दक्षिण में सबसे पहले देवगिरी पर अटैक किया जाता है रामचंद्र देव। और दक्षिण के जो अभियान थे ना, चाहे वो देवगिरी हो, वारंगल हो, द्वार समुद्र हो, होयसल हो, ये सब किसने नेतृत्व किया था? तो मलिक काफूर ने। मलिक काफूर वही एक हजार दिनार वाला हिजड़ा, उसने जो है पूरे दक्षिण भारत को अलाउद्दीन खिलजी के लिए जीता था। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, तो ज़्यादा और डिटेल में नहीं जाता, किसी अगले वीडियो में देखेंगे। तो ये आप लोग ध्यान में रखेंगे, रणथंभौर और चित्तौड़ में सुल्तान खुद गया था। तो एक और चार ये आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंगेज खां किस सुल्तान का समकालीन था? तो देखो चंगेज खां, तो चंगेज खां जो है ना ये किसका समकालीन था? तो देखो चंगेज खां जो कि एक मतलब क्या कहते हैं, काफी आ, ये मतलब हाहाकार मचा दिया था इसने, पूरे एशिया को इसने जीत लिया था, एशिया यूरोप अफ्रीका तक ये पहुंच गया था। तो भारत में किस सुल्तान के समय में चंगेज खां था, मतलब कि ये किसका समकालीन था? तो देखिए यहाँ दिया हुआ है इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक। बलबन के टाइम पर भी इनका आक्रमण हुआ था, उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर भी मंगोलों ने आक्रमण किया था, उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक, इसके समय में भी मंगोलों ने आक्रमण किया था। तो किसके समकालीन था? तो ये इल्तुतमिश के समकालीन था, ध्यान रखेंगे। इल्तुतमिश का समकालीन था कौन? चंगेज खान। लेकिन ध्यान रखेंगे कि इसने ना, जो चंगेज खां था उसने भारत में आक्रमण नहीं किया, चाहता तो वो कर सकता था। मतलब जो चंगेज खान जिसने पूरे एशिया वगैरह सबको जीत लिया था, एशिया यूरोप के भी काफ़ी हिस्सों तक वो पहुंच चुका था, तो बहुत सारा क्षेत्र इसने जीत रखा था, तो डर था कि ये जो है भारत में भी आक्रमण कर सकता है। लेकिन इल्तुतमिश ने यहाँ अपनी सूझबूझ का प्रयोग करते हुए चंगेज खां को भारत से दूर रखा था। देखिए क्या था कि जो ख्वारिज्म का शाह था, ख्वारिज्म के शाह के पुत्र जलालुद्दीन मंगबर्नी, ये जो है चंगेज खां से डर करके भाग करके पंजाब की ओर आ जाता है। इस ये जो जलालुद्दीन मंगबर्नी है इसके पीछे चंगेज खां पड़ा हुआ था। तो ये जो है चंगेज खां के डर से पंजाब की ओर आता है और यहाँ पर शरण मांगता है इल्तुतमिश से कि भाई हमको शरण दे दो। अब चंगेज खां ये भी जो है उसका पीछा करता हुआ इस तरफ आता है, लेकिन प्रवेश नहीं करता है और वो जो है यहाँ पर संदेश भिजवाता है। सिंध तक आ गया था, सिंध सिंध तक पहुंच गया था चंगेज खां। तो वो जो है इल्तुतमिश के पास संदेश भिजवाता है कि भाई तुम जो है मेरे शत्रु को अपने यहाँ शरण मत देना, अगर शरण दिए तो मैं अंदर आऊंगा, तेरे को देख लूंगा, बजा दूंगा तेरा, मतलब कि तुम्हारे ऊपर आक्रमण कर दूंगा, इस टाइप से बोलता है। तो इल्तुतमिश जो है यहाँ पर सूझबूझ से काम लेता है और वो जो है जलालुद्दीन मंगबर्नी को अपने यहाँ शरण देने से मना कर देता है, पंजाब से निकलने को बोल देता है और वो फिर उधर निकल लेता है, मतलब कि पंजाब से वापस चला जाता है जलालुद्दीन मंगबर्नी, और चंगेज खां भी वो जो है वापस चला जाता है सिंध से ही। तो यहाँ पर इल्तुतमिश ने अपने सूझबूझ से एक भयंकर आक्रमणकारी को भारत में प्रवेश करने से रोक दिया। नहीं तो कई सारी पुस्तकों में ये दिया हुआ मिलता है कि जो चंगेज खां था उसका ये प्लान था कि वो जो है भारत पर अटैक करेगा और भारत का जो पूर्वोत्तर हिस्सा है उस तरफ से होता हुआ वो चीन को जाएगा। अगर वह ऐसा करता तो सोचिए कितना भयंकर मारकाट होता। हमने जैसे कि तैमूर लंग के समय में देखा, दिल्ली में उसने कितना कत्लेआम किया, तो उससे भी कई ज़्यादा कत्लेआम शायद हो सकता था, क्योंकि चंगेज खां बहुत ही ज़्यादा बर्बर व्यक्ति था। तो इल्तुतमिश इसका समकालीन था। बाकी बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, इनके टाइम पर भी मंगोलों ने आक्रमण किए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, देवराय प्रथम के विषय में क्या सही नहीं है। तो देवराय प्रथम जो कि विजयनगर साम्राज्य का शासक था ये अपना, तो इसके समय क्या सही नहीं है ये आपको बताना है। पहला बोल रहा है निकोलो कोंटी ने विजयनगर की यात्रा की। जी हाँ बिल्कुल सही है, ये इटली का निवासी था, इटली से भारत आया हुआ था घूमने, तो इसी के समय में विजयनगर की यात्रा की थी। तेलुगु कवि श्रीनाथ इसके दरबार में थे, बिल्कुल सही है। इसने फिरोज शाह बहमन की बेटी से विवाह किया, नहीं ये गलत है। देखो फिरोज शाह बहमन जो कि बहमनी साम्राज्य का शासक था, इसने देवराय प्रथम पर आक्रमण किया।
और देवराय प्रथम को परास्त कर दिया। मतलब कि जो देवराय प्रथम था वो हार गया और जो देवराय प्रथम था उसने अपनी बेटी का विवाह फिरोज बहमन शाह से करवाया। ध्यान रखेंगे, तो यहाँ पर फिरोज बहमन शाह ने देवराय प्रथम की बेटी से विवाह किया, न कि देवराय प्रथम ने फिरोज शाह बहमन की बेटी से। तो यहाँ पर ये वाला गलत होगा। अगला दिया है इसने तुंगभद्रा नदी पर बांध बनवाया। जी हाँ, बिल्कुल सही है। इसने जो है किसानों को सिंचाई वगैरह में सुविधा हो इस उद्देश्य से इसने तुंगभद्रा नदी पर बांध बनवाया। अच्छा, ये जो विवाह हुआ था ना फिरोज बहमन शाह जिसने देवराय प्रथम की बेटी से विवाह किया, इसको सोनार की बेटी का विवाह कहा जाता है। क्या? सोनार की बेटी का विवाह। जो देवराय प्रथम है वो सोनार, सोनार मतलब जो ज्वेलर होता है ना, जो सोना चांदी बनाता है, तो वो मतलब कि जो देवराय प्रथम था काफ़ी मतलब रिच था, बहुत जो विजयनगर साम्राज्य काफ़ी समृद्ध था। तो फिरोज बहमन शाह ने उसको परास्त किया और उसकी बेटी से विवाह किया, तो दहेज में काफ़ी कुछ मिला होगा, तो इसी कारण इसको जो है सोनार की बेटी का विवाह कहा जाता है। तो इसको ध्यान में रखेंगे, सोनार की बेटी का विवाह किससे संबंधित है, तो फिरोज बहमन शाह और देवराय प्रथम। तो आज का जो वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए। किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का कोई भी डाउट हो तो आप लोग मुझे जरूर बताइएगा ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूं। वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।